और दिल्ली के मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल आज ईडी के समक्ष पेश नहीं होंगे। उन्होंने ईडी के समन को अवैध बताया है। आपको बता दें कि सीएम केजरीवाल को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग प्रिवेंशन एक्ट की धारा 50 के तहत समन जारी किया था। वहीं दिल्ली आबकारी नीति मामले में भी ईडी ने अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए 21 मार्च को बुलाया है। ईडी ने एक बार फिर से अरविंद केजरीवाल के खिलाफ समन जारी किया है। ये केजरीवाल को ईडी का नौवां समन है। पिछले समन पर पेश नहीं होने पर अरविंद केजरीवाल को शनिवार को जमानत मिली है। गौरतलब है कि दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को केंद्रीय एजेंसी ने पहला समन 2 नवंबर 2023 को भेजा था, लेकिन वो पेश नहीं हुए। इसके बाद एजेंसी ने उन्हें 21 नवंबर, 3 जनवरी, 18 फरवरी, 2 फरवरी, 19 फरवरी, 26 फरवरी और 4 मार्च को आठवां समन भेजा था। मुख्यमंत्री केजरीवाल किसी भी समन पर पेश नहीं हुए, बल्कि केंद्र सरकार पर एजेंसी के इस्तेमाल का आरोप लगाते हुए समन को नियमों के खिलाफ बता रहे हैं। और हमारे संवाददाता निशांत राय इस खबर पर ज्यादा जानकारी के जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। निशांत, आज भी पेश नहीं होंगे अरविंद केजरीवाल, बल्कि वो तो समन को ही गैरकानूनी बता देते हैं, कभी कोई बहाना कभी कोई बहाना। अब वो कह रहे हैं कि जब जमानत मिल गई है तो फिर बार बार समन क्यों? क्या जमानत मिल जाना आगे समन जारी नहीं होने का आधार बन सकता है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि ये मामला दूसरा है। जो जमानत मिली है वो शराब घोटाले में जो लगातार सम्मन जारी किए गए थे उसके लिए मिली है और ये मामला दिल्ली जल बोर्ड से जुड़ा है। दिल्ली जल बोर्ड में दो वित्तीय अनियमितताएं हैं जिसके चलते ईडी ने सम्मन जारी किया है। दरअसल दिल्ली जल बोर्ड के द्वारा जो मुख्य अभियंता थे अरोड़ा, उनके द्वारा एक टेंडर जारी किया गया था एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर को, जो कि एलिजिबल नहीं थी उस टेंडर को हासिल करने के। लगभग अड़तीस करोड़ के आसपास का टेंडर था और बाद में जांच में पता चला था कि वो एलिजिबल नहीं था और फर्जी कागजात के जरिए टेंडर हासिल किया गया और जगह जगह ईडी ने इसके लिए जांच भी की थी और तमाम दस्तावेज जुटाए थे और उसके बाद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को इस पूरे मामले में ईडी ने सम्मन जारी किया था। इसके अलावा दिल्ली जल बोर्ड में एक और मामला है कि अलग अलग जगह पेमेंट भुगतान के लिए ऑटोमेटिक मशीन लगाई गई थी और उस मशीन के द्वारा जो है पेमेंट दी जा रही थी। लगभग दस करोड़ से ज्यादा की पेमेंट की गई जो कि दिल्ली जल बोर्ड के खाते में नहीं आई और यह घोटाला लगभग चौदह करोड़ से ज्यादा का है।
इन दो मामलों में ईडी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को समन जारी किया, जिसमें उनसे पूछताछ करने की बात कही, लेकिन आम आदमी पार्टी लगातार अपने उसी स्टैंड पर क्लियर खड़ी हुई नजर आ रही है, जिसमें उसका कहना है कि कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल को चुनाव से रोकने के लिए इस तरीके से सम्मन जारी किए जा रहे हैं। सवाल यह उठता है कि यही मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल थे जो लगातार जब विपक्ष में थे और जब आंदोलन कर रहे थे तो तमाम नेताओं को कहते थे कि अगर आप पाक साफ हैं तो आप पूछताछ में हिस्सा लीजिए और जाहिर सी बात है कि जब आप पाक साफ हैं तो आप पर कोई कार्रवाई नहीं होगी।
हम्म। बिल्कुल।
आखिर arvind kejriwal ईडी के तमाम सवालों से क्यों बच रहे हैं, चाहे शराब घोटाला हो, चाहे अब दिल्ली जल बोर्ड घोटाला, जो दिल्ली जल बोर्ड के अधीन घोटाला हुआ है इसका मामला हो।
बिल्कुल, सवाल यही है कि आ, जो शुचिता की बात करते थे, राजनीति में शुचिता होनी चाहिए, पारदर्शिता होनी चाहिए, वही पारदर्शिता नहीं रख रहे हैं, शुचिता नहीं रख रहे हैं और जिन सिद्धांतों को लेकर वो आगे चले थे उन्हीं सिद्धांतों के खिलाफ काम करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आप इतने पाक साफ हैं तो फिर आप सवालों के जवाब क्यों नहीं दे देते हैं?
देखिए, बिल्कुल ईडी ने अरविंद केजरीवाल को उन, उन एक और सम्मन जारी किया है जिसमें 21 तारीख को शराब घोटाले में पूछताछ होनी है अरविंद केजरीवाल से। और चूंकि अरविंद केजरीवाल शराब घोटाले में भी लगातार जांच से बच रहे हैं, दिल्ली जल बोर्ड का जब आ, बारे में पूछताछ होनी थी, इससे भी अरविंद केजरीवाल आज उन्होंने साफ इंकार कर दिया है। हालांकि इस पूरे मामले पर आम आदमी पार्टी दोपहर एक बजे अपनी सफाई पेश करेगी, लेकिन सवाल यही उठता है कि अरविंद केजरीवाल आखिर जांच से क्यों भाग रहे हैं। और लगातार बीजेपी इसको लेकर अरविंद केजरीवाल को जहां खटघरे में खड़ा कर रही है, वहीं अरविंद केजरीवाल जो स्वयं लगा सभी राजनीतिक दलों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर राजनीति में आए थे, तो कहीं ना कहीं वो अपने ही मापदंडों पर खरे नहीं उतर पा रहे हैं।
हम्म।
और अरविंद केजरीवाल वाकई अगर आ, कुछ गलत नहीं है, चाहे जल बोर्ड का मामला हो, चाहे शराब घोटाला हो, तो उसमें उनको आगे आके जांच में सहयोग करना चाहिए और खुद पाक साफ है, आ, सभी को दिखाना चाहिए। आ, ना तो इससे चुनाव प्रभावित होगा और ना ही किसी तरीके की स्थिति बनेगी।
बिल्कुल निशांत, अगर उन्हें ये लगता है कि इस हमारी गिरफ्तारी हो सकती है, इसका मतलब कहीं ना कहीं दाल में कुछ ना कुछ तो काला है, तभी ये आभास होता है कि भाई गिरफ्तारी हो सकती है। अगर कुछ नहीं किया है तो गिरफ्तारी क्यों होगी?
देखिए, बिल्कुल भारत जैसे देश में न्याय प्रक्रिया जो है आ, आ, कहा जा सकता है कि यहाँ तो आ, तमाम उन लोगों को भी आ, पूरी तरीके से उनकी बात सुनी गई जो सीधे तौर पर आरोपी नजर आए थे। ये दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री अगर इस तरीके से न्याय प्रक्रिया की अवहेलना करेंगे तो जो आम जनता है उस पर भी एक प्रभाव जो है वो दूसरा पड़ेगा और जनता सोचेगी जब मुख्यमंत्री संवैधानिक चीजों को नहीं मान रहे हैं तो जनता किस तरीके से इसको लेकर आगे बढ़े। अरविंद केजरीवाल को ईडी के सवालों का जवाब देने की कोशिश करनी चाहिए। और हालांकि अरविंद केजरीवाल ने अगर पिछली बार बात करें तो उन्होंने कुछ शर्तें रख दी थी जांच एजेंसी के सामने कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जवाब देंगे, उनको सवाल लिखकर भेजे जाएं, इस तरीके की तमाम तरह की बातें।
हम्म।
इससे पहले हमने देखा था कि ईडी के जो अधिकारी हैं वो उनके घर भी पहुंचे थे, लेकिन उनको उनके घर में घुसने नहीं दिया गया, उनसे पूछताछ नहीं करने दी गई। तो तमाम तरीके के सवाल उठते हैं कि आखिर arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी दोनों ही सवालों से क्यों बच रहे हैं, जांच से क्यों बच रहे हैं और इसको पॉलिटिकल, इसका राजनीतिकरण क्यों कर रहे हैं।
हम्म हम्म निशांत, आप जरा मोटा मोटी हमारे दर्शकों को ये भी समझाने की कोशिश कीजिए कि आखिर ये जो जल बोर्ड मामला है जिसमें मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को समन भेजा गया, क्या कुछ है ये मामला?
देखिए, इसमें दो मामले हैं जो वित्तीय अनियमितता के हैं। पहला एक मामला है जगदीश कुमार अरोड़ा जब दिल्ली जल बोर्ड के चीफ इंजीनियर हुआ करते थे तो उन्होंने एक टेंडर जारी किया था जो कि एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड को दिया गया था और उसके बाद यह पता चला था एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड जो है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं थी, उसने फर्जी कागजात के जरिए टेंडर जो है वो हासिल किया। जांच के बाद पता चला कि तमाम वो लोग जो कि इस टेंडर प्रक्रिया से जुड़े थे उनको इस संस्था के द्वारा लाभ दिया गया। इसके अलावा दूसरी जो वित्तीय अनियमितता है वो है दिल्ली सरकार के द्वारा, दिल्ली जल बोर्ड के द्वारा जगह-जगह पेमेंट भुगतान के लिए ऑटोमेटिक मशीनें एक संस्था के द्वारा लगाई गई, उसमें पेमेंट दी गई जो कि 10 करोड़ से ज्यादा थी और टोटल पेमेंट 14 करोड़ से ज्यादा थी जो कि दिल्ली जल बोर्ड के खाते में नहीं पहुंची।
हम्म
इसके अलावा जिस कंपनी ने ये ऑटोमेटिक मशीनें लगाई थी उस कंपनी के टेंडर को और बढ़ा दिया गया। तो ये दो बड़े सवाल हैं जिनको लेकर ईडी लगातार arvind kejriwal से जो है पूछताछ करना चाहती है कि क्या मामला रहा दिल्ली जल बोर्ड का, जिससे कि अभी फिलहाल arvind kejriwal बचते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म चलिए निशांत, आप अपनी नजर बनाए रखिए इस पूरे मामले पर, आगे भी आपसे संपर्क करेंगे, ज्यादा जानकारी हासिल करेंगे। फिलहाल धन्यवाद हमारे दर्शकों से अपडेट साझा करने के लिए। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार खबरों का सफर जारी है।